हेलो दोस्तों, welcome to DT venture. मेरा नाम धवल ठक्कर। निफ्टी के बारे में अगर आज मैं बात करने जाऊँ, इंडेक्स के बारे में अगर मैं बात करने जाऊँ, निफ्टी, बैंक निफ्टी और एक छोटा सा अगर हम लोग एक ध्यान देंगे डाउ जोन्स के ऊपर, तो उसके लेवल्स के बारे में मैं आपके साथ में एक बात करने जाऊँगा कि जैसे कि पिछले महीने के अंदर जो मैंने निफ्टी का रिपोर्ट जो मैंने यहाँ पे बना के भेजा हुआ था और वहाँ पर कंटिन्यूसली बेसिस पे मैंने अपने क्लाइंट्स लोगों को डेली बेसिस पे अपने जितने भी क्लाइंट्स और फ्री ट्रायल्स हैं मेरे, उन सभी लोगों को मैंने भेजा हुआ था कि निफ्टी जब तक 250, 19,250 के नीचे जब तक क्लोज नहीं आती तब तक आप समझ के चलिए कि 19,600 के और 19,700 के आसपास में मुझे निफ्टी दिख रही है। और आज इतने सेशन के बाद में, मतलब मैं ये नहीं कहूँगा कि मतलब ये ऑल ऑफ ए सडन आया, ऑल ऑफ ए सडन तो ये गए दो दिन की तेज़ी है। पूरे 15 से 17 ट्रेडिंग सेशन निफ्टी ने कम से कम 19,300 और 19,500 के बीच में निकाल दिया था। अब यहाँ पर 19,600 के आसपास में निफ्टी आगे रुकी हुई है। बैंक निफ्टी अगर यहाँ पर आप देखने जाओगे तो 44,400 के आसपास का आज का क्लोज है बैंक निफ्टी के अंदर। तो अब यहाँ से क्या सितंबर मंथ के अंदर हम क्या लेवल एक्सपेक्ट कर सकते हैं निफ्टी, बैंक निफ्टी से, और डाउ जोन्स के अंदर हमें कौन से लेवल्स को सामने रडार पे रख के चलना चाहिए जिसके ऊपर हमें हेल्प हो सकती है तेज़ी या मंदी करने के लिए Stock Market के अंदर। तो सबसे <coughs> सबसे पहले मैं निफ्टी की बात करूंगा यहाँ पर। तो निफ्टी का आज का जो क्लोजिंग है वो है 19,611, 19,611 का निफ्टी का क्लोजिंग है। अब यहाँ से मैं तेज़ी वाले लोगों के लिए एक बात करूंगा कि अगर आपको तेज़ी करनी है मार्केट के अंदर तो आपको सबसे पहले देखना होगा कि निफ्टी का जो लेवल है वो 19,640 के ऊपर दो दिन का स्पॉट का क्लोजिंग आ रहा है कि नहीं। अगर 19,640 के ऊपर का अगर दो दिन का स्पॉट का क्लोजिंग अगर आपको नहीं मिल रहा है तो एक बार आप अपनी लॉन्ग पोजीशन खाली करके निकल जाइए मार्केट के अंदर से। हो सकता है कि मार्केट के अंदर मिड सितंबर के बाद या 20 तारीख के सितंबर के बाद में हमें एक अच्छा खासा डाउन साइड देखने मिलेगा। सेकेंड थिंग, मैं बैंक निफ्टी की अगर मैं बात करूं तो बैंक निफ्टी ने ऑलरेडी अपने क्रूशियल लेवल के नीचे क्लोज दिया हुआ है। और अब बैंक निफ्टी का क्रूशियल लेवल क्या है? बैंक निफ्टी अभी आज जो क्लोजिंग दिया हुआ है 44,400 का, तो उसका जो क्रूशियल लेवल है वो 44,480 का क्रूशियल लेवल है। क्रूशियल में बार बार इसलिए मैंने तीन बार इसका मेंशन क्यों किया क्रूशियल लेवल है, क्योंकि 44,480 के लेवल्स के ऊपर अगर बैंक निफ्टी का अगर क्लोज आता है तो ही हम समझ के चल सकते हैं यहाँ पर कि बैंक निफ्टी के अंदर यहाँ से बैंक निफ्टी आउट परफॉर्म करेगा।
सो बेसिकली मोटा मोटी अगर मैं यहाँ पर अगर आपको बात करने जाऊँ तो निफ्टी के अंदर यहाँ पर 600 पे खड़े हैं, तो 640 के ऊपर अगर सितंबर मंथ के अंदर दो दिन का अगर क्लोजिंग आता है तो आप समझ के चलो कि हाँ भैया यहाँ से शॉर्ट कवरिंग अच्छी खासी आएगी, तो साथ में शायद बैंक निफ्टी को भी यहाँ से ऊपर लेके जाएगी। हाँ, और एक चीज़ मैं अगर आपको बता दूं कि निफ्टी ने अगर 680 के ऊपर, 640 के ऊपर अगर निफ्टी ने अगर क्लोज दे दिया, स्पॉट की मैं बात कर रहा हूँ, स्पॉट के लेवल से उसकी मैं बात कर रहा हूँ, तो आप समझ के चलो कि बैंक निफ्टी यहाँ से आउट परफॉर्म करेगा 45,500 के लिए। ये हो गए लेवल्स आपके सामने निफ्टी और बैंक निफ्टी के। अब मैं आपके सामने वेरी शॉर्टली डाउ जोन्स का एक लेवल रख, रख रहा हूं, और डाउ जोन्स का यहां पर ये लेवल है कि डाउ जोन्स आज का जो क्लोजिंग है, मतलब अभी जो चल रहा है 34,600 के आसपास में डाउ जोन्स चल रहा है। तो डाउ जोन्स के अंदर है ना एक प्रेशर बना हुआ है। डाउ जोन्स के अंदर निफ्टी को कब सपोर्ट मिलेगा, निफ्टी को कब यहाँ से स्ट्रेंथ मिलेगी, उन्नीस हज़ार छः सौ अस्सी, छः सौ अस्सी के ऊपर क्लोज करने के लिए, और बैंक निफ्टी को 44,480 के ऊपर क्लोज करने के लिए, जब डाउ जोन्स 36,800 के ऊपर, सॉरी 34,800 के ऊपर, 34,800 के ऊपर डाउ जोन्स जब क्लोज देगा तब जाके इनकी हिम्मत बढ़ जाएगी। मतलब अगर आप तेजी के घोड़े हो, अगर आप मार्केट के अंदर फुल तेजी करके बैठे हो, आपको लग रहा है कि यहाँ से ऊपर जाएगा, तो खाली ये चीज़ समझ के चलिएगा कि बैंक निफ्टी और निफ्टी के लेवल मैं आपको दे चुका हूँ। अगर निफ्टी, अरे डाउ जोन्स अगर थर्टी फोर एट हंड्रेड के ऊपर अगर क्लोज आता है तो आप बेफिक्र होकर तेजी की पोजीशन लेके जा सकते हो। ये हो गई लेवल्स की बात। अब एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताऊं, जैसे कि पिछले महीने में मैंने कंटिन्यूस बेसिस पे एक बात बोली हुई थी, वो क्या थी कि मतलब 19,250 के नीचे, ये मेरे जितने भी क्लाइंट्स और जितने भी मेरे ट्रायल वाले क्लाइंट्स हैं वो सब ये चीज़ रिकॉल करेंगे जो मैं अभी बात कर रहा हूँ आपके सामने कि 19,250 के नीचे क्लोज नहीं आएगा और यहाँ से ऊपर जाएगा 600 के आसपास में जो आया, और अगर 19,250 के नीचे क्लोज आता है तो 500 पॉइंट निफ्टी के लिए मार्केट भूल जाना। तो जो पिछले महीने का जो लेवल था 19,250 का, अब जाके ये महीने के अंदर सितंबर 2023 के अंदर ये लेवल बन जाएगा 19,380 का। कि 19,380 के नीचे अगर निफ्टी ने अगर क्लोज देना शुरू कर दिया तो आप एक बार यहां से हट सकते हो। तो आप समझ लो कि एक बार 18,900 या 19,000 की शक्ल भी हमें देखने मिलेगी सितंबर मंथ के अंदर। और जहां तक मेरा मानना है अभी थोड़ा बहुत रेंज बाउंड सेशन रहेगा, काफ़ी वॉलेटाइल सेशन हम स्टार्ट देखेंगे शायद 15 सितंबर के बाद, और वो काफ़ी वॉलेटाइल रहेगा। तो वो हिसाब से ध्यान में रख के चलिएगा। मैंने आपके सामने तीन लेवल रखे हुए हैं यहाँ पर, निफ्टी, बैंक निफ्टी और डाउ जोन्स के। अब मैं आता हूँ अपने व्यू के ऊपर। ये तो बात हो गई लेवल की। अब मेरा व्यू क्या है मार्केट के अंदर, तो मेरा व्यू मार्केट के अंदर ये है कि मैं यहाँ पर एक कॉशियस मोड को अपनाऊंगा। जो हिसाब से दो दिन से बैंक निफ्टी के अंदर मतलब सेल ऑफ बना हुआ था, आज वीकली एक्सपायरी खत्म हो गई, दो दिन से बैंक निफ्टी के अंदर ऑप्शंस के डेटा भी नेगेटिव बन रहे थे बुल्स के लिए, तो ये सारी चीज़ें तो चलो हो गई, मतलब ख़त्म हो गई बात, अभी इसके बारे में डिस्कस करके तो क्या ही करेंगे। लेकिन ये लेवल के ऊपर यहाँ पर मैं कहूँगा कि 19,600 के आसपास में निफ्टी के अंदर आपको काफ़ी लाइट रहना चाहिए। लाइट से मेरा मतलब ये हो गया कि आपका जो रेशियो होना चाहिए पोर्टफोलियो का, आपका जो रेशियो होना चाहिए लॉन्ग पोजीशन का, that should be around 20%। कि भैया 20% के ऊपर ज़्यादा लॉन्ग रखने की यहाँ पर चेष्टा मत कीजिएगा, क्योंकि क्या हो जाएगा कि यहाँ पर ये लेवल मुझे लग रहा है कि रेजिस्टेंस बहुत बड़ा फेस करेगा और यहाँ से हम लोग एक बार डाउन साइड देखेंगे निफ्टी के अंदर, जो निफ्टी को लेके आएगी 19,000, अभी 19,600 चल रहा है तो 19,380 के आसपास और 400 के आसपास निफ्टी को लेकर आएगी। और बैंक निफ्टी का जो मैं क्लोज देख रहा हूँ तो बैंक निफ्टी के अंदर मेरे को लग रहा है कि बैंक निफ्टी एक बार यहाँ से 1000 से 1200 पॉइंट करेक्ट होने की पूरी तैयारी कर रहा है, क्योंकि HDFC बैंक को अगर मैं सिर्फ एक एग्जाम्पल के तौर के ऊपर अगर आपके सामने रखूं तो HDFC बैंक मतलब काफ़ी टाइम हो गया, मतलब 1600 क्रॉस नहीं कर रहा है और यहाँ पर घूम रहा है कम से काफ़ी रेंज के अंदर। तो एक बार मुझे लगता है कि हो सकता है कि शायद HDFC बैंक के अंदर 1534 का लेवल टेस्ट करने के लिए तैयार होगा। तो मेरे हिसाब से कॉशियस का व्यू रख के चलिए। 80-20 का मेरा रेशियो है, 80% मेरे मेरे मानना है, मेरा चांसेस है कि यहाँ से निफ्टी और बैंक निफ्टी के अंदर करेक्शन आएगा, निफ्टी के अंदर 250 पॉइंट का करेक्शन आएगा, बैंक निफ्टी के अंदर 1000 से 1200 पॉइंट का करेक्शन आएगा और उसके बाद में देखते हैं क्या करना है। लेकिन फिलहाल के लिए सितंबर के लिए मैं ये व्यू बना के चल रहा हूँ कि अगर आप शॉर्ट भी बना के चलते हो मेरे कहने के ऊपर, जबकि मैं Disclaimer के अंदर क्लियर मेंशन कर रहा हूँ कि ये मेरे खुद के व्यू है, किसी के प्रॉफिट एंड लॉस के साथ में मेरा कोई लेना देना नहीं है, ये मेरा खुद का एजुकेशनल पर्पस व्यू है जो मैं डेमोक्रेटिक वे के अंदर यहाँ पर आपके साथ में शेयर कर रहा हूँ। तो अगर आप यहाँ पर 19,611 स्पॉट निफ्टी चल रही है, फ्यूचर चल रहा है 665, अगर आप यहाँ पर सेल करके चल रहे हो तो 750 का क्लोजिंग बेसिस के ऊपर स्पॉट का स्टॉप लॉस रख के चलिए। और बैंक निफ्टी के अंदर आप सेल कर रहे हो तो 44,700 का क्लोजिंग बेसिस का स्टॉप लॉस बना के चलिए आप यहाँ से। आपको यहाँ पे टारगेट नीचे निफ्टी का 300 पॉइंट का और बैंक निफ्टी के अंदर 1000 से 1200 पॉइंट का आपको टारगेट मिल सकता है। लेकिन स्टॉप लॉस को दोस्त बना के चलिएगा, बाजार में कोई किसी का सगा नहीं है, कभी भी कभी भी बाजार पलटी मार सकता है यहाँ पे ऊपर या नीचे कुछ भी। Thank you, thank you for watching this video. कुछ भी Futures के अंदर आगे कोई स्ट्रैटेजी बनी तो मैं आपके साथ में डेफिनेटली शेयर करूंगा, और कुछ भी कैश के स्टॉक्स अगर ऐसे लगे जो फंडामेंटली टेक्निकली अगर आपके साथ में शेयर करने जैसे रहेंगे तो करूंगा। पसंद आया तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को DT venture.